हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं हूँ रोली, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Jeera Kitchen में। आज मैं आपको बहुत ही टेस्टी यूपी की फेमस farre banana बताऊंगी। ये हमारे अयोध्या में बहुत ही ज़्यादा फेमस है। इनफैक्ट आप अयोध्या मंदिर जाएं तो इसका टेस्ट लेकर वहां से ज़रूर आएँ, क्योंकि जगह जगह बहुत सारे ठेले लगे हुए रहते हैं farre के, जो आपको प्लेन farre और फ्राइड farre सब तरह का खिलाते हैं। तो यहाँ पर मैं udad daal को रात भर के लिए भिगा दी थी और उसका छिलका वाली दाल थी तो अच्छे से छिलका मतलब धुल ली सुबह। उसके बाद ग्राइंडिंग जार में डालकर सिर्फ तीन से चार चम्मच पानी डालकर दरदरा पीस लेना है। याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा गीला मत कीजिएगा पीसते समय, बहुत ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं बनाना है। तो आप देख रहे हैं मैं हींग और नमक डालकर इसे अच्छे से मिला ले रही हूँ। हींग और नमक एकदम परफेक्ट होना चाहिए, आप चेक कर लीजिएगा इसे। हींग की खुशबू इसमें बहुत अच्छी लगती है, तो एकदम अच्छे से पता चलना चाहिए। देखिए मुझे थोड़ा कम लग रही थी तो मैं हींग और डाल दी, क्योंकि मैं चेक की तो मुझे लगा हींग का स्वाद थोड़ा कम आ रहा है। बहुत ज़्यादा देर फेंटना नहीं है, बस नमक और हींग को मिला देना है। इसको बनाना बहुत ही आसान होता है और बहुत हेल्दी बनता है। तो ये है चावल का आटा, जिसे हम गूँथ लेंगे। बिल्कुल एक नॉर्मल पानी से ही गूँथ रही हूँ, लेकिन एक सॉफ्ट डो लगाएंगे, बहुत ज़्यादा हार्ड डो नहीं लगाना है। जैसे हम लोग पूड़ी के लिए सॉफ्ट डो लगाते हैं वैसे ही सॉफ्ट डो लगा लेना है। मेरी आवाज़ थोड़ी सी आज ख़राब हो गई है, मुझे सर्दी जुकाम हो गया है, इसलिए आवाज़ ऐसी निकल रही है। तो ये देखिए मेरा आटा भी गूँथ चुका है। अब मैं आपको बनाना बताऊंगी कि इसको बहुत ज़्यादा इजी है इसको बनाना, लेकिन बहुत टेस्टी लगता है और बहुत हेल्दी होता है। जो हम लोग बाहर का मैदे का मोमोज जाकर खा लेते हैं ना, उससे अच्छा है कि हम यही ट्राई करके खाएं, तो बहुत अच्छा लगता है। तो ये देखिए कुछ नहीं, सिंपल से उड़द की दाल में बस आपको ऐसे हाथ से थोड़े से पेड़े लेने हैं, उसे हाथ से ही फैला लेना है, बेलना नहीं चलाना है, हाथ से ही आप इसे फैला लेंगे। बहुत ही ईजिली एकदम फैल जाता है, पतला पतला हो जाता है। तो ये देखिए एक चम्मच इसमें भरे और ऐसे फोल्ड कर दिए। मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि मैं उड़द की दाल का बनाई हूँ। हमारे अयोध्या में, में ये उड़द की दाल का ही बनता है, लेकिन अब लोग इसे चने की दाल और मूंग की दाल का भी बनाने लग गए हैं, क्योंकि जो ठेले वाले हैं उन्हें वैरायटी देना रहता है, तो वो चने और मूंग की दाल का भी बनाकर बेचते रहते हैं। तो आप कभी भी अयोध्या आएँ तो इस farre का एंजॉय ज़रूर करें। आपको प्लेन farre और फ्राइड farre दोनों मिलेंगे।
तो जब आप लगभग एक बैच के बराबर बना लें तो एक भगोने में पानी पहले से ही रख दें। जब बनाना शुरू करें तो पानी गर्म हो जाए, ढककर रख दें। उसके बाद ये जो छन्नी वाली थाली होती है ना, उसके ऊपर उसको रख दें। कोई ग्रीसिंग नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना, विदाउट ऑयल बनना है। तो ये फरे को ऐसे रख दीजिए। मैं आपको यहाँ पर बता दूँ, आप एक साथ तीन बैच बना सकते हैं। मतलब जैसे आप पूरा थाली भर के रखें, फिर ढककर पाँच मिनट पकाइए, फिर उसी के ऊपर फिर से एक बैच पूरा भर दीजिए, फिर पाँच मिनट पकाइए, फिर एक बैच रखिए, फिर पाँच मिनट पकाइए। इस तरह आप तीन बैच एक साथ पका सकते हैं। लेकिन आपको अगर क्वांटिटी में कम बनाना है, एक ही बैच बनाना है, तो आप मैक्सिमम सात मिनट से ज़्यादा मत पकाइएगा। सात मिनट में ही अच्छे से पक जाता है, बस ढक कर पकाइएगा हाई फ्लेम पर। तो ये देखिए, बहुत ही ईजिली आप थाली को जब ऐसे पलट देंगे तो निकल आता है, जबकि मैं नीचे कोई ऑयल नहीं लगाई थी। तो आप देख सकते हैं पूरा अच्छे से निकल गया है। तो हमारे यहाँ तो ज़्यादातर ऐसे ही बनता है और ऐसे ही एंजॉय किया जाता है, टमाटर, लहसुन, मिर्च, धनिया की चटनी के साथ। तो हमारे पास आज धनिया नहीं थी तो हम लहसुन, मिर्च, टमाटर और इसमें मैं नींबू निचोड़ दी हूँ। इससे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। अगर आपके पास धनिया रहे तो आप धनिया भी डालिएगा, ना धनिया रहे ना तो आप लहसुन, मिर्च, टमाटर में नींबू निचोड़ दीजिए और नमक स्वाद अनुसार डाल दीजिए। आप ऐसे एंजॉय कीजिए जब गरम गरम बनाइए, और जब आपका फरा बच बच जाए तो उससे तो और भी टेस्टी फरा बनाया जाता है। अब हम आपको फ्राइड फरा बनाना बताऊंगी। तो ये देखिए, आपके बचे हुए उस फरे से बहुत ही लाजवाब रेसिपी बनकर तैयार हो जाएगी। तो बस आप सरसों के तेल में राई, कड़ी पत्ते और हरी मिर्च को लंबा लंबा कट करके उसका तड़का लगाइए और उसके बाद कटे हुए फरे को उसमें डालकर अच्छे से भून लीजिए। फ्लेम को इस समय लो रखिए। नमक बहुत थोड़ा सा डालना है, क्योंकि सिर्फ हमने मतलब चावल का आटा जो है उसको गूँथते समय नमक नहीं डाली थी, बाकी उड़द दाल में नमक पड़ा हुआ है। तो थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए ऊपर से। इससे लुक बहुत अच्छा आता है, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और आप इसे टमाटो सॉस, चाय या फिर टमाटर धनिया की चटनी के साथ ही एंजॉय करें। मतलब ये इतना टेस्टी बनता है ना कि आप जब भी फरे बनाएंगे जानबूझकर ज़्यादा बनाएंगे कि ताकि ये फ्राइड फरे का भी एंजॉय कर सकें। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you. फिर से।